स्क्रैच आधारित Pictoblox सॉफ्टवेयर में जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और machine learning के एक्सटेंशंस हैं, इनमें से दो एक्सटेंशंस के ऊपर मैं ट्यूटोरियल्स पहले बना चुका हूँ, फेस डिटेक्शन एक्सटेंशन और नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग एक्सटेंशन। इस वीडियो में हम machine learning का एक और एक्सटेंशन समझते हैं, रिकग्निशन कार्ड्स। ये एक प्री ट्रेंड machine learning का मॉडल है और ये मॉडल किन ऑब्जेक्ट्स को रिकग्नाइज़ कर सकता है ये आप इस लिंक को क्लिक करके देख सकते हैं। तो यहाँ पर ये हमें ये सारे ऑब्जेक्ट्स मिल रहे हैं, नंबर्स मिल रहे हैं हमारे को, ये कुछ stop go turn left right के साइंस मिल रहे हैं, पिज़्ज़ा और वॉकिंग मैन का ये रोड साइन मिल रहा है और इसी तरीके से ये जो बाकी ऑब्जेक्ट्स हैं इन ऑब्जेक्ट्स पर ये मॉडल प्री ट्रेंड है। आप यहाँ से इनका स्क्रीन कैप्चर कर सकते हैं या इनको डाउनलोड करके प्रिंट कर सकते हैं। मैंने इनका स्क्रीन कैप्चर करके यहाँ Pictoblox में मैंने एक नई स्प्राइट अपलोड करी है और इस स्प्राइट में मैंने ये सारी कॉस्ट्यूम्स जो हैं ये ऐड कर दी हैं। जैसे ये बॉम्ब की स्प्राइट है, ये कुछ हाउस हॉस्पिटल ट्री की स्प्राइट है एंड सो फोर्थ। तो अब मैं इनको एक एक करके कॉल करूँगा और हम टेस्ट करेंगे कि ये एमएल का जो एक्सटेंशन है ये इनको रिकग्नाइज़ करता है कि नहीं। तो ऑब्जेक्ट्स की स्प्राइट में मैं हूँ और मैं यहाँ पर ये कमांड ला रहा हूँ लुक्स में जाके चेंज कॉस्ट्यूम, और स्विच कॉस्ट्यूम से मैं यहाँ पे फॉर एग्जांपल ब्लैंक कहता हूँ तो मेरे पास ये ब्लैंक स्टेज आ जाता है। और इसी वक्त मैं ये जो टोबी है इसको भी मैं थोड़ा छोटा करके 50% करके इसको साइड में कर रहा हूँ। हम यहाँ पर टोबी स्प्राइट में जो ये हमारी कमांड्स हैं इनको ऐड करेंगे। तो ये अगर हम एक नज़र इन कमांड्स पे डालें तो ये जो एक कमांड है पहली वो है कि turn on the video stage with some percentage of transparency. तो इसकी वजह से क्या होगा कि जो हमारा लैपटॉप में वेबकैम है वो ऑन हो जाएगा और वो जो भी ऑब्जेक्ट्स को देख रहा होगा ये एक्सटेंशन उनको रिकग्नाइज़ करेगा। इसके बाद एक और हमारे पास ऑप्शन है कि analyse the image from camera और फ्रॉम स्टेज। तो अगर हमें कैमरा के साथ रिकग्निशन करना है तो हमें कैमरा ऑन करना पड़ेगा, पर इस वक्त हम केवल स्टेज की स्प्राइट्स को रिकग्नाइज़ करेंगे, इसलिए हमारे को ये कमांड नहीं चाहिए। हम यहाँ पहली कमांड ला रहे हैं analyse images from the stage, और फिर हम जो जनरल ऑब्जेक्ट डिटेक्शन की कैटेगरी यहाँ पर है इसमें हम ये for example number of objects कितने ये रिकग्नाइज़ कर रहा है, हम अगर ये जानना चाहते हैं तो हम यहाँ पे केवल इस बॉक्स को चेक कर देते हैं और लाइक हमारे को स्क्रैच में वेरिएबल्स नज़र आते हैं उस तरीके से हमारे को ये वेरिएबल नज़र आ जाएगा और ये बताएगा कि इस वक्त ये कितने ऑब्जेक्ट्स को आइडेंटिफाई कर रहा है। अभी ये कोई गलत नंबर दे रहा है क्योंकि हमने अभी तक कुछ एनालिसिस नहीं किया है।
उसके बाद हम वो क्या ऑब्जेक्ट है उसकी क्लास डिटरमिन कर सकते हैं और उसकी क्लास जो यहाँ पर हमने कॉस्ट्यूम्स में देखा था, तो जैसे इसकी क्लास अगर बॉम्ब है तो वो बॉम्ब क्लास रिकग्नाइज़ करेगा, इसकी हाउस है, इसकी ट्री है या हॉस्पिटल जो भी है, ये जो कमांड है ये हमारे को ये क्लास बताएगी ऑब्जेक्ट की। इसके बाद हमारे पास यहाँ पर कुछ कंडीशनल स्टेटमेंट्स भी हैं जो कि बेस्ड ऑन हम कौन सा ऑब्जेक्ट रिकग्नाइज़ कर रहे हैं उसके हिसाब से फिर हम कुछ प्रोग्रामिंग कर सकते हैं। और लाइकवाइज हमारे पास नंबर्स के लिए भी यहाँ पर ये कंडीशनल स्टेटमेंट के ब्लॉक्स हैं और यहाँ ये जो बाकी हमारी स्प्राइट्स हैं इनके लिए भी सिमिलर हमारे पास कंडीशनल स्टेटमेंट्स के ब्लॉक्स हैं। तो हम किसी सिंपल चीज़ से शुरू करते हैं। मैं सबसे पहले ऑब्जेक्ट्स में जाके यहाँ पे सिलेक्ट कर रहा हूँ फॉर एग्जांपल बॉम्ब। तो मैं स्विच कॉस्ट्यूम कर रहा हूँ तो हमारे पास स्टेज में अब ये बॉम्ब का जो ऑब्जेक्ट है ये आ गया है। और अब मैं ये टोबी की स्प्राइट में जाके कह रहा हूँ कि इवेंट्स में when green flag is clicked analyse the image not from the camera but from the stage, which means this image, और tell us the class of that object. तो इसको देखने के लिए मैं लुक्स में जाके यहाँ ला रहा हूँ say the class of the object. तो अब मैं अगर ग्रीन फ्लैग क्लिक करता हूँ तो ये हमारे को बता रहा है कि यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट रिकग्नाइज हुआ है और उस ऑब्जेक्ट की क्लास है बॉम्ब। तो इस तरीके से ये ऑब्जेक्ट रिकग्निशन का एक्सटेंशन काम करता है। अगर मैं यहाँ पर ऑब्जेक्ट्स में जाके इसको बदल रहा हूँ और यहाँ मैं मान लो हाउस वाली कॉस्ट्यूम ला रहा हूँ, तो यहाँ पे अब हमारे पास तीन ऑब्जेक्ट्स हैं। तो इसके लिए हम यहाँ पर ये कह सकते हैं कि say the class of object one and maybe हम यहाँ पे ये से फॉर टू सेकेंड्स वाला ब्लॉक ले आते हैं, say the class of object one for two seconds, और इसी को फिर मैं डुप्लीकेट करके कह रहा हूँ say the class of object object two and likewise duplicate करके say the object class of object three. और अब अगर हम इसको रन करते हैं तो ये ऑब्जेक्ट्स डिटरमिन थ्री हो गए, होम, हॉस्पिटल और ट्री। तो ये ज़रूरी नहीं है कि जो ये हम रिकग्निशन कर रहे हैं ये लेफ़्ट टू राइट हो रहा है, ये कैमरा जैसे भी इसको रिकग्नाइज़ कर रहा है, तो इसीलिए पहले हाउस आया, फिर हॉस्पिटल आया और फिर ये ट्री की स्प्राइट आई। हम एक और यहाँ टेस्ट करके देख सकते हैं कि अगर हम यहाँ कॉस्ट्यूम अब हाउस के बदले लेट्स से पिज़्ज़ा कर देते हैं तो हमारे को अगेन तीन ऑब्जेक्ट नज़र आ रहे हैं और इसलिए हम ये जो सेम कोड है कि हमारे को तीन ऑब्जेक्ट्स की क्लास बताओ, यही हम यूज़ कर सकते हैं। तो मैं फिर से इसको ग्रीन फ्लैग क्लिक कर रहा हूँ तो ये पिज़्ज़ा और pedestrian crossing. So for some reason ये थर्ड ऑब्जेक्ट नहीं रिकग्नाइज कर रहा है, मे बी इसकी जो ओरिएंटेशन है ये गलत है, I am not sure, but anyway दो ऑब्जेक्ट्स जो हैं वो रिकग्नाइज हो गए हैं और उनको करेक्टली आइडेंटिफाई भी किया है कि एक है पिज़्ज़ा और दूस-, दूसरा है sign for a pedestrian crossing. और ये जो थर्ड ऑब्जेक्ट है ये नल बता रहा है, रिकग्नाइज नहीं कर पा रहा है। सो ये एक अच्छा, अ, वो है कि जो AI या machine learning के मॉडल्स होते हैं वो हमेशा 100% एक्यूरेसी के साथ नहीं काम करते हैं। एंड जैसा मैंने कहा, हो सकता है ये ओरिएंटेशन इसकी बदलनी पड़ेगी, मे बी तब ये ठीक काम करेगा। तो नेक्स्ट हम फिर, अ, अ, देख सकते हैं कि अगर जो ऑब्जेक्ट है वो रिकग्नाइज हो तो हम उसके साथ हम क्या कर सकते हैं। इसके लिए मैं वापस ऑब्जेक्ट्स में जाके यहाँ पे कॉस्ट्यूम सेलेक्ट कर रहा हूँ बॉम्ब, तो हमारे पास ये बॉम्ब की स्प्राइट आ गई है। और अब हम यहाँ कह रहे हैं कि मे बी क्योंकि एक ही ऑब्जेक्ट है उसकी क्लास बताओ, और फिर हम यहाँ से जाके ये ला सकते हैं कमांड कि if bomb is detected then do something. तो हम यहाँ पर फिर एक कंडीशनल स्टेटमेंट ला रहे हैं कंट्रोल में जाके कि if bomb is detected then maybe हम कोई मैसेज दिखाना चाहते हैं लाइक डेंजर डेंजर डेंजर। हम चाहें तो हम इसके साथ कोई साउंड भी बजा सकते हैं। तो मैं साउंड्स में जाके यहाँ पर एक, अ, अ, कोई नई साउंड देख रहा हूँ, मे बी इफ़ेक्ट्स में हम सर्च कर सकते हैं अलर्ट। तो ये हम ये अलर्ट की साउंड ला रहे हैं और फिर मैं यहाँ कह रहा हूँ कि अगर bomb is detected then say danger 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 and also play the sound. So sounds में जाके हम कह रहे हैं कि, um, start the sound alert and तो अब हम इसको टेस्ट करके देख सकते हैं। तो ये ठीक काम कर रही है कमांड। और, अ, इसेंशली ये क्या है कि जब हम कोई ऑब्जेक्ट को ठीक से आइडेंटिफाई कर सक, कर, कर लें तो उसके बाद हम क्या करना चाहते हैं ये टोटली हमारे पे डिपेंड करता है और हमारी इमेजिनेशन पर कि हम इसके बाद कुछ you know game बनाना चाहें जो कि ऑब्जेक्ट रिकग्निशन बेस्ड है, या हम स्प्राइट्स की जितनी कमांड्स हैं उनको हम ट्रिगर करें, अ, बेस्ड ऑन क्या ऑब्जेक्ट रिकग्नाइज हुआ है। तो ये था जब हम एनालाइज कर रहे थे इमेजेस फ्रॉम द स्टेज। हम ये भी कर सकते हैं कि analyse the image from the camera, और यहाँ पर ये जो इनके प्रिपेयर्ड साइंस थे इसमें से मैं ये स्टॉप और गो, ये जो दो साइंस हैं इनके मेरे पास प्रिंटेड वर्जन है, तो हम इनको यूज़ करेंगे। तो analyse the image from the camera and say the class of object for 2 seconds, और हमारे पास स्टॉप या गो है तो हम इन इसको सिलेक्ट कर सकते हैं और ये हमारे को, अ, मिलेगा रिकग्निशन में जाके ट्रैफिक सिग्नल्स की कैटेगरी के अंदर। तो हम कह रहे हैं कि if the signal is go is detected then maybe यहाँ पे हम कह देते हैं यू कैन प्रोसीड, और अगर ये जो ऑब्जेक्ट, अगर ये सिग्नल जो है ये डिटरमिन हुआ है स्टॉप, सो हम यहाँ कह सकते हैं please stop. And of course इसके साथ हम अगर चाहें तो कुछ डिस्प्ले भी कर सकते हैं कि कोई पर्टिकुलर स्प्राइट जैसे कि स्टॉप या गो ऐसा कुछ डिस्प्ले हो। तो इसके लिए हम फॉर एग्जांपल मे बी एक स्प्राइट पेंट कर लेते हैं और मैं यहाँ पे पेंट कर रहा हूँ एक स्प्राइट और इसका मैं कलर कर देता हूँ ग्रीन। तो ये हमारी जो है ये स्प्राइट की एक कॉस्ट्यूम है जिसको हम गो कह देते हैं। इसको डुप्लीकेट करके सिलेक्ट करके इसका कलर बदल देता हूँ as if it's it's a red sign. तो और इसको हम कह देते हैं स्टॉप। और हम अपने कोड में यहाँ कह सकते हैं कि अगर if the signal go is detected then हम ये uh, जो पर्टिकुलर कॉस्ट्यूम है इसको कॉल कर सकते हैं। तो हम यहाँ कह सकते हैं कि इवेंट्स में जाके एक मैसेज ब्रॉडकास्ट कर देते हैं और हम इस मैसेज का नाम लिख देते हैं गो, और हम एक और मैसेज ब्रॉडकास्ट करेंगे स्टॉप। तो हम यहाँ कह रहे हैं कि when green flag is clicked हम चाहते हैं कि ये स्प्राइट जो है ये हिडन रहे, तो मैं लुक्स में जाके कह रहा हूँ हाइड। और फिर हम कहेंगे कि when I receive the message, हम यहाँ पे कॉस्ट्यूम बदल देते हैं। हम कह रहे हैं कि change the costume to go and show, और डुप्लीकेट करके हम कह रहे हैं कि if message received is stop then change the costume to stop. इस जो पहली स्प्राइट थी मैं इसको हाइड कर रहा हूँ। हम अब टोबी में आके हम हमारा बेसिकली प्रोग्राम है कि when green flag is clicked analyse the image from the camera, determine the class of the object, and if it is signal go then broadcast go and say you can proceed, and if the signal is stop then broadcast stop and, uh, say please stop. और अकॉर्डिंगली यहाँ पे इस स्प्राइट पे हमारे को, uh, जो पर्टिकुलर कॉस्ट्यूम है associated with go and with stop वो डिस्प्ले होनी चाहिए। और यहाँ पर जब हम, uh, analyse image from the camera कह रहे हैं तो हमारे को एक कमांड और एक्चुअली डालनी है जो है कि turn the camera on with zero percent transparency, और एनालाइज दी इमेज के बाद हम यहाँ पर एक सेकेंड की वेट डाल देते हैं just to give the system time to analyse the image. अब हम इसको टेस्ट करके देख सकते हैं। तो यहाँ पर ये गो का जब, अ, रिकग्निशन हो रहा है ऑब्जेक्ट का तो वो ये स्प्राइट कॉल कर रहा है। यहाँ पे जो गो है वो, अ, हमारे को इन्वर्टेड नज़र आ रहा है, तो इसके लिए हम ये कह सकते हैं कि turn the camera on flipped, तो फ्लिप्ड की वजह से फिर वो ठीक हो जाएगा। और इसके बाद मैं इसको फिर से हम ट्राई करते हैं।
स्टॉप रिकग्नाइज हुआ और स्टॉप की जो स्प्राइट है वो कॉल हो गई। I hope इस वीडियो ट्यूटोरियल से आपको सेंस मिला कि हमारे पास जो Pictoblox में ऑब्जेक्ट रिकग्निशन का एक्सटेंशन है ये कैसे काम करता है। बेसिकली ऑब्जेक्ट रिकग्नाइज करने के बाद आप कंडीशनल स्टेटमेंट्स यूज़ करते हुए इसको जो भी आपकी इमेजिनेशन है उस किस्म का सोल्यूशन बना सकते हैं। और क्योंकि हम Pictoblox में आर्डुइनो और माइक्रोबिट जो है ये बोर्ड्स भी ऐड कर सकते हैं, हम ये AI/ML के एक्सटेंशंस यूज़ करते हुए कुछ एक्सटर्नल चीज़ें ड्राइव कर सकते हैं। जैसे कि अगर कोई पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट है जैसे गो, तो हमारी अगर एक आर्डुइनो से बनी कार है तो हम उसको कंट्रोल कर सकते हैं। I hope ये एक्सटेंशन आप ट्राई करेंगे और मज़ेदार प्रोजेक्ट्स बनाएंगे।